नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने study channel JP online education पर। दोस्तों, आज हम एक नई टॉपिक आधुनिक भारतीय इतिहास के 500 महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला प्रारंभ कर रहे हैं, जिसमें हम पहला चैप्टर यूरोपीय कंपनियों का भारत में आगमन पढ़ेंगे और डेली हम 25 महत्वपूर्ण प्रश्नों को पूरा कराएँगे। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट थी कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और चैनल को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। तो देर न करते हुए शुरू करते हैं आज का प्रश्न संख्या एक, वास्को डिगामा कालीकट पर किस वर्ष में आया था? 1350 में, चौदह में, 1530 में या 1612 में? तो सही जवाब होगा ऑप्शन बी चौदह में। वास्को डिगामा भारत के पश्चिमी तट पर स्थित बंदरगाह कालीकट पर 20 मई चौदह को पहुँचा था और उसने यहाँ पहुंचकर भारत के लिए एक नई समुद्री मार्ग की खोज की थी। प्रश्न संख्या दो पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन नीला जल योजना या ब्लू वाटर नीति से संबंधित है? द अल्मीडा, अल्बुकर्क, डुप्ले या रॉबर्ट क्लाइव? तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है ए, द अल्मीडा. 1505 ईस्वी में जो है फ्रांसिस्को द अल्मीडा भारत में प्रथम पुर्तगाली वायसराय एवं गवर्नर बनकर आया था। व्यापारिक हितों के परिप्रेक्ष्य में इसने जो है हिंद महासागर में प्रभुत्व स्थापित करने के लिए ब्लू वाटर पॉलिसी अर्थात नीला जल की नीति का प्रतिपादन किया था। A is the right answer. प्रश्न संख्या तीन, निम्नलिखित में से किसने वास्को डिगामा का कालीकट में स्वागत किया था? गेस्पर कोरिया, अल्बुकर्क, जमोरिन या डॉन अल्मेदा? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन जो है सी, जमोरिन। कालीकट के तत्कालीन शासक जमोरिन ने जो है वास्को डिगामा का स्वागत किया था जब वह 20 मई चौदह को कालीकट पहुँचा था। प्रश्न संख्या चार, निम्नलिखित में से कौन भारत में आने वाला यात्री पुर्तगाल देश का नहीं था? Duarte Barbosa, Domingo Paes, Peter Mundy या फर्नाओ नुनीज? तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है सी, पीटर मुंडी। पीटर मुंडी सत्रहवीं शताब्दी में भारत आने वाला ब्रिटिश व्यापारी, लेखक एवं यात्री था और यह चीन की चाय को चखने का उल्लेख करने वाला प्रथम ब्रिटिश नागरिक भी था और भारत में उसने पटना, आगरा एवं सूरत आदि नगरों की यात्रा भी की थी। प्रश्न संख्या पाँच पे आते हैं। भारत में यूरोपीय शक्तियों के प्रवेश के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? पहला, पुर्तगालियों ने चौदह में गोवा पर कब्जा किया था। दूसरा, अंग्रेजों ने अपना पहला कारखाना दक्षिण भारत में मछलीपट्टनम में लगाया था। तीसरा, पूर्वी भारत में अंग्रेजी कंपनी ने 1633 में उड़ीसा में पहला कारखाना लगाया। और डी, डुप्ले के नेतृत्व में फ्रांसीसियों ने सत्रह सौ छियालीस में मद्रास पर कब्जा किया था। तो आप देखेंगे इसमें पहला ही जो ऑप्शन दिया है वो जो गलत दिया हुआ है, क्योंकि पुर्तगालियों ने चौदह सौ अंठानवे में नहीं बल्कि 1510 में बीजापुर के आदिल शाही सुल्तान से गोवा को जीता था। तो इसमें जो है कथन ए सही नहीं है, बाकी बी सी डी सभी सही है।
अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या छह, पुर्तगालियों ने भारत में निम्नलिखित में से किस स्थान पर प्रथम दुर्ग का निर्माण किया था? अज्जी द्वीप में, कन्नानोर में, कोचीन में या गोवा में? तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है सी, कोचीन में। पुर्तगालियों के भारत में प्रथम दुर्ग का निर्माण अल्फांसो द अल्बुकर्क द्वारा 1503 में कोचीन में कराया गया था। ओके, प्रश्न संख्या सात पे आते हैं। किन यूरोपियों ने भारत में प्रथमतः सामुद्रिक व्यापारिक केंद्र स्थापित किए थे? अंग्रेज, फ्रांसीसी, पुर्तगाली या डच? तो आप देखेंगे जो पुर्तगाली थे इन्होंने भारत में सर्वप्रथम सामुद्रिक व्यापारिक केंद्र स्थापित किए थे। Option C the right answer. प्रश्न संख्या आठ पे आते हैं। हुगली को बंगाल की खाड़ी में समुद्री लूटपाट के लिए किसने अड्डा बनाया था? पुर्तगालियों ने, फ्रांसवासियों ने, डेनमार्क वासियों ने या अंग्रेजों ने? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन जो है ए, पुर्तगालियों ने हुगली को बंगाल की खाड़ी में समुद्री लूटपाट के लिए अड्डे के रूप में इस्तेमाल किया था। प्रश्न संख्या नौ पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन कलकत्ता का संस्थापक था? Charles Eyre, Job Charnock, Gerold Angier या विलियम नॉरिस? तो आप देखेंगे कासिम बाजार की फैक्ट्री के प्रमुख जो थे जॉब चार्नॉक, इन्होंने अंग्रेजों के व्यापार केंद्र के लिए हुगली के स्थान पर सूतानीति अथवा सुतनौती जो एक स्थल था उसको कलकत्ता के लिए चुना था और उसका नाम उन्होंने कलकत्ता रखा था। तो ऑप्शन जो है बी सही होगा, जॉब चार्नॉक। प्रश्न संख्या दस, भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की सफलता का राज क्या था? पहला, भारत में राष्ट्रीय भावना की कमी। दूसरा, कंपनी की सेना को पश्चिमी प्रशिक्षण मिला था तथा उनके पास आधुनिक हथियार थे। तीसरा, भारतीय सैनिकों में भी राष्ट्रीय भावना का अभाव था जिसके फलस्वरूप कोई जो उन्हें अच्छा वेतन दे अपनी सेवा में लगा सकता था। और डी, उपयुक्त तीनों। तो आप देखेंगे ये सभी जवाब जो है सही हैं। प्रश्न संख्या ग्यारह पे आते हैं। निम्नलिखित ब्रिटिश कंपनियों में से किसे भारत में व्यापार करने का पहला अधिकार पत्र प्राप्त हुआ था? Levant company, East India company, the English company trading to East Indies अथवा ओस्टेंड कंपनी। तो सही जवाब होगा option A, Levant company. Levant company को पंद्रह सौ तिरानवे ईस्वी में स्थल मार्ग से भारत में व्यापार करने का अधिकार प्राप्त, प्राप्त हुआ था। ओके, प्रश्न संख्या बारह पे आते हैं। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने बम्बई किससे लिया था? डचों से, फ्रांसीसियों से, डेनिशों से या पुर्तगालियों से? तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है डी, पुर्तगालियों से। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने बम्बई जो है पुर्तगालियों से लिया था क्योंकि सोलह सौ इकसठ ईस्वी में इंग्लैंड के सम्राट चार्ल्स द्वितीय का विवाह पुर्तगाल की राजकुमारी कैथरीन से होने पर चार्ल्स को पुर्तगालियों द्वारा बम्बई जो है उपहार स्वरूप प्रदान किया था, जिसे बाद में उन्होंने 10 पाउंड वार्षिक किराए पर सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को दे दिया था।
प्रश्न संख्या तेरह, निम्नलिखित में से किस वर्ष प्रयागराज, जो उत्तर प्रदेश है, उसे किले पर अंग्रेज़ों का अधिकार स्थापित हुआ था? सत्रह सौ नब्बे ईस्वी में, सत्रह सौ बानवे, सत्रह सौ छियानवे या सत्रह सौ संतानवे ईस्वी में? तो सही जवाब है ऑप्शन जो है डी, सत्रह सौ संतानवे में। अवध के नवाब सादत अली ने सत्रह सौ संतानवे में प्रयागराज का किला जो है अंग्रेज़ों को सौंप दिया था। अगला प्रश्न प्रश्न संख्या चौदह, ईस्ट इंडिया कंपनी के किस अंग्रेज़ गवर्नर को औरंगज़ेब द्वारा भारत से निष्कासित किया गया था? Anguiar, sir John Child, sir John Gear या सर निकोलस वेट? तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है बी, सर जॉन चाइल्ड द्वारा। बम्बई के अंग्रेज़ गवर्नर जॉन चाइल्ड ने सोलह में बम्बई और पश्चिमी समुद्र तट के मुगल बंदरगाहों को का घेरा डाला तथा मक्का जाने वाले हज यात्रियों को बंदी बनाने का प्रयास किया था। फलस्वरूप अंग्रेज़ औरंगज़ेब ने उसे जो है भारत से जो है निष्कासित करने का आदेश दिया था और मुगल शासक औरंगज़ेब के सामने विवश होकर उसे जो है यानी कि सर जॉन चाइल्ड को माफ़ी मांगनी पड़ी थी। Option B the right answer. प्रश्न संख्या पंद्रह पे आते हैं। निम्नलिखित में से प्रथम कर्नाटक युद्ध का कौन सा तात्कालिक कारण था? पहला, अंग्रेज़ और फ्रांसीसियों के बीच प्रतिद्वंदिता। दूसरा, ऑस्ट्रिया की राजगद्दी की जंग। तीसरा, कर्नाटक की राजगद्दी का मसला अथवा अंग्रेज़ों द्वारा फ्रांसीसी जहाज़ों का अधिग्रहण। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है डी, अंग्रेज़ों द्वारा फ्रांसीसी जहाज़ों का अधिग्रहण। क्योंकि अंग्रेज़ कैप्टन जो बर्नेट थे, इनके नेतृत्व में अंग्रेज़ी सेना द्वारा कुछ फ्रांसीसी जहाज़ों पर अधिकार लेना ही जो है युद्ध का तत्कालिक कारण बन गया था। प्रश्न संख्या सोलह पे आते हैं। कर्नाटक युद्ध किन किन के बीच जो लड़ा गया था? अंग्रेज़ फ्रांसीसी, अंग्रेज़ और डच, अंग्रेज़ और मराठे, हैदर अली मराठे। तो अभी आपने देखा कर्नाटक युद्ध जो है अंग्रेज़ एवं फ्रांसीसियों के बीच लड़ा गया था। Option A is the right answer. प्रश्न संख्या सत्रह, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट के उपयोग से सही उत्तर का चुनाव करना है। तो हम देखेंगे प्रथम कर्नाटक युद्ध जो हुआ था वो उसका जो है अंत एक्सला चैपल की संधि से हुआ था, तो ए का फोर हो जाएगा। तृतीय कर्नाटक युद्ध जो है इसका अंत जो है पेरिस की संधि से हुआ था, तो बी का वन हो जाएगा। और आप देखेंगे द्वितीय कर्नाटक युद्ध तो ये था अनिर्णायक युद्ध, इसका कोई निर्णय नहीं निकला था। और प्रथम मैसूर युद्ध जो है इसमें ब्रिटेन की हार हुई थी। तो इस प्रकार हमारा सही आंसर होगा ए का फोर, बी का वन, सी का थ्री और डी का two. Option C is the right answer. प्रश्न अठारह पे आते हैं। फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी संस्थापित कब हुई थी? लुई चौदहवें के शासनकाल में, लुई तेरहवें के शासनकाल में, लुई पंद्रहवें के अथवा लुई सोलहवें के शासनकाल में। तो हम देखेंगे कि फ्रांसीसी जो ईस्ट इंडिया कंपनी है इसकी स्थापना सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में लुई चौदहवें के शासनकाल में हुई थी। ओके, अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसे भारत में फ्रांसीसी कंपनी का संस्थापक माना जाता है? रिस्लू, मजारे, कालबर्ट या फ्रेंको मार्टिन? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन जो है सी, कालबर्ट। प्रश्न संख्या बीस में आते हैं, बंगाल में निम्नलिखित में से कौन सा कारखाना डचों ने स्थापित किया था? बंदेल, चिनसुरा, हुगली या श्रीरामपुर? तो इसमें आप देखेंगे चिनसुरा और हुगली ये दोनों ही कारखाना डचों ने स्थापित किया था, तो इसका सही आंसर होगा बी और सी दोनों। प्रश्न संख्या किस पे आते हैं, उस क्षेत्र की पहचान करिए जहां से यूरोपवासियों को सर्वोत्तम किस्म का सोरा और अफीम प्राप्त होता था। बिहार, गुजरात, बंगाल या मद्रास? तो यूरोपवासियों को सर्वोत्तम किस्म का सोरा और अफीम जो है वो बिहार से प्राप्त होता था। Option A is the right answer. प्रश्न संख्या बाईस पे आते हैं, निम्नलिखित यूरोपियों में से कौन सा एक स्वतंत्रता पूर्व भारत में व्यापारिक रूप में सबसे जो है अंत में आए थे? तो इसमें सही जवाब होगा ऑप्शन जो है फ्रांसीसी जो है सबसे अंत में आए थे। और इनके आने का क्रम क्या था? सबसे पहले आए थे पुर्तगाली, उसके बाद जो है डच आए थे, फिर अंग्रेज आए थे, फिर डेन आए थे, फिर फ्रांसीसी आए थे। याद रखिएगा पुर्तगाली सबसे पहले चौदह सौ अंठानवे में आए थे और सबसे बाद में उन्नीस सौ इकसठ में ही वापस भी गए थे। ओके, प्रश्न संख्या तेईस पे आते हैं, निम्नलिखित में से किन स्थानों पर डचों ने अपने व्यापारिक अड्डे स्थापित किए? नागपट्टिनम, चिनसुरा, मछलीपट्टनम या सूरत, भरूच, आगरा अथवा कोचीन, अहमदाबाद, पटना या उपयुक्त सभी। तो आप देखेंगे कि डचों ने अपने व्यापारिक अड्डे जो है इन सभी जगहों पर स्थापित किए थे। ओके, प्रश्न संख्या चौबीस पे आते हैं, किसने ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में यह टिप्पणी की थी कि कंपनी एक असंगति है परंतु यह उस व्यवस्था का भाग है जहां सब कुछ ही असंगत है? Warren Hastings, T B Macaulay, Lord Clive या हेनरी डुडांस? तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है बी, टी बी मैकाले ने यह कथन कहा था। आज का अंतिम प्रश्न, प्रश्न संख्या पच्चीस, एक्सला सापेल सत्रह सौ अड़तालीस संधि के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सही हैं? पहला, प्रथम कर्नाटक युद्ध की समाप्ति। दूसरा, अंग्रेजों को मद्रास पुनः प्राप्त हुआ। नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चुनाव करिए। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, न तो एक नहीं दो। तो आप देखेंगे ऑप्शन सी जो है इसका सही जवाब होगा एक और दो दोनों, क्योंकि एक्सला सापेल की संधि से जो है ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार का युद्ध भी समाप्त हो गया, यूरोप का युद्ध बंद होते ही कर्नाटक का प्रथम युद्ध भी समाप्त हो गया तथा जो है मद्रास अंग्रेजों को पुनः प्राप्त हो गया। अतः कथन एक और दो दोनों ही सही हैं। दोस्तों, इस प्रकार से हमारे आज के जो है पहला टॉपिक का महत्वपूर्ण पच्चीस प्रश्न पूरे हुए और अगले टॉपिक हम ईस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल के नवाबों पर लेकर आएंगे। वीडियो अगर अच्छी लग रही हो चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए, हमारा हौसला बढ़ाने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं कल एक नए वीडियो में।